मित्रों, नमस्कार, स्वागत है आपका मेरी एक नई वीडियो में। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से मेरी प्रार्थना है, कृपया हमारे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। चलिए बढ़ती हूँ वीडियो में आगे। वास्तु का हमारे जीवन पर बहुत असर पड़ता है। अगर घर में वास्तु के हिसाब से चीज़ें हों तो हमारी ज़िंदगी पर बहुत ही सकारात्मक असर होता है। वहीं अगर वस्तु गलत हो जाए घर का तो जीवन में अनेक परेशानियाँ घिराती हैं। आज हम आपको किचन के एक ऐसे वास्तु के बारे में बताने वाले हैं, उसे अगर आप जीवन में अपना लें तो आपके घर में माँ लक्ष्मी की कृपा होने से कोई नहीं रोक सकता है और आपके घर के चारों तरफ से धन आगमन के रास्ते खुल जाएंगे। आज हम आपको पांच ऐसी चीज़ों के बारे में बताने वाले हैं जो आपको अपने किचन से कभी ख़त्म नहीं होने देना है। चलिए शुरू करती हूँ। वो कौन सी पांच चीज़ें हैं, ध्यान से सुनिएगा। नंबर एक, नमक। घर में नमक अगर ख़त्म होने वाला है तो उसे कभी भी कल पर ना टालें, बल्कि तुरंत लेकर आएँ। वास्तुशास्त्र के मुताबिक अगर बार बार घर में नमक पूरी तरह से ख़त्म होता है तो घर में नेगेटिव एनर्जी आती है और वास्तु दोष होता है। घर की महिलाओं पर बुरा असर पड़ता है और माँ लक्ष्मी रूठ कर चली जाती हैं। नंबर दो, हल्दी। हल्दी न सिर्फ खाने का स्वाद बढ़ाती है बल्कि सेहत के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है। घर के किचन में कभी-कभी हल्दी नहीं होती है, लेकिन ऐसा नहीं होना चाहिए। आपके किचन में हल्दी ख़त्म नहीं होनी चाहिए। हल्दी ख़त्म होने से पहले ही नया पैकेट ले आएँ। कहते हैं हल्दी ख़त्म होने से गुरु दोष लगता है, क्योंकि भगवान विष्णु को हल्दी और पीला रंग बहुत प्यारा है, इसलिए हल्दी ख़त्म होने से पहले ही उसे ले आएँ। अगर ऐसा नहीं करते हैं तो बच्चों की पढ़ाई पर इसका असर दिखता है और घर के शुभ कामों में रुकावट आने लगती है। नंबर तीन है आटा। वास्तुशास्त्र के मुताबिक घर में कभी भी आटा पूरी तरह से नहीं ख़त्म होना चाहिए। आटा ख़त्म होने से पहले ही नया आटा लेकर रख दें, वरना घर में गरीबी आती है और इसके दुष्प्रभाव से आपके मान सम्मान में हानि भी होती है। नंबर चार है चावल। अक्षत का इस्तेमाल पूजा पाठ में किया जाता है, इसे बहुत ही पवित्र माना गया है, इसलिए ये ध्यान रखना है कि आपको कभी भी पूरा तर, पूरी तरह से चावल को घर से ख़त्म नहीं होने देना है। ख़त्म होने से पहले ही चावल ले आएँ, वरना इसके शुक्र दोष लगता है। अगर चावल ख़त्म हो जाए तो घर से वैभव ख़त्म हो जाता है। अगर घर में हमेशा चावल रहता है तो माँ लक्ष्मी खुश रहती हैं और धन धान्य से घर भरा रहता है। नंबर पाँच पे है सरसों का तेल।
सरसों का तेल हमारे जीवन में खाना बनाने के लिए इस्तेमाल होता है। सरसों के तेल का संबंध शनिदेव से होता है। अगर तेल ख़त्म होने के बाद आप तेल लाएंगे तो शनिदेव नाराज़ हो जाते हैं। इसलिए बेहतर यही है कि सरसों का तेल ख़त्म होने से पहले ही तेल ले आएँ। संभव हो तो हर शनिवार को तेल का दान भी करें। इससे शनिदेव आप पर अपनी दया दृष्टि हमेशा बनाए रहेंगे। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को जानकारी पसंद आई होगी। अगर आपको जानकारी ज़रा सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर ज़रूर करें। क्या पता कौन सी वीडियो कब किसके काम आ जाए, किसका जीवन बदल जाए। चलिए फिर चलती हूँ, मिलती हूँ किसी अगली वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।